Hello students, welcome back. आज जो हमें करना है वो है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन का नेक्स्ट लेक्चर, जिसमें हम पढ़ने वाले कि अभी तक हमने जो भी प्रोसेसेस देखे थे जिनके थ्रू कोई भी केमिकल प्रोसेस हो रहा था, उनको केमिकल रिएक्शंस में किस तरीके से बांटा गया, किस किस तरीके की अलग अलग टाइप ऑफ केमिकल रिएक्शन होती है। बेटा ये सीखना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर हम देखते हैं बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से तो यहाँ से क्वेश्चन जरूर आते हैं टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन से। उसके अलावा अगर हम देखते हैं NTSE पर्पज से तो ये रिएक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें सारे रिएक्शंस इंक्लूड किए जाते हैं, ठीक है। और अगर आपको टाइप ऑफ रिएक्शन पता होगा तो आपके लिए बहुत ईजी होगा जो भी क्वेश्चन पूछा गया उसका आंसर करना, ठीक है। तो शुरू करते हैं। अभी तक हमने जो देखा था कि कैसे दो केमिकल्स मिलते हैं, कुछ नई चीज बनती है, केमिकल रिएक्शंस होती है, और उन केमिकल रिएक्शंस को जब हम पेपर पर रिप्रेजेंट करते हैं तब हम उनको बोलते हैं केमिकल इक्वेशंस। केमिकल इक्वेशन लिखने के तरीके होते हैं, सारे तरीके आपको बता दिए गए हैं। अभी आज जो हमें देखना है वो है कि क्या होती हैं अलग-अलग टाइप की केमिकल रिएक्शंस जिनको हमें पढ़ना है, ठीक है बच्चों। अभी तक आपके जो भी डाउट्स आ रहे हैं आप कमेंट करके बता सकते हैं, हमारी वीडियोस को रेगुलर देख सकते हैं। यहाँ पे आपको हर एक चैप्टर मिल जाएगा, आपको हिस्ट्री मिल जाएगी, ज्योग्राफी मिल जाएगी, आपको साइंस के सारे टॉपिक्स मिलेंगे, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स, ये सारे टॉपिक्स आपको मिलने वाले हैं। बस आप बने रहिए हमारे साथ, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। नाइन टेंथ का पूरा कंटेंट आपको यहाँ मिलने वाला है, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे सबसे पहले। सब्सक्राइब करने के बाद अभी हम देखते हैं आज का हमारा जो लेक्चर है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन का, टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस। तो क्या कर रहे हैं भैया आज हम टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन कर रहे हैं, टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस। इसका मतलब क्या है कि किस तरीके से, कौन-कौन से वो तरीके हैं जिनसे दो एलिमेंट मिलके कोई नया कंपाउंड बनाते हैं या दो कंपाउंड मिलके कोई नया कंपाउंड। तो सबसे पहले क्या है इसमें कि कितने तरीके की केमिकल इक्वेशंस होती हैं, फिर हम एक एक करके पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जो इक्वेशन होती है वो है भाई, सबसे फर्स्ट टाइप अगर हम बात करें वो है कॉम्बिनेशन रिएक्शन। क्या है? कॉम्बिनेशन रिएक्शन। तो बेटा कॉम्बिनेशन रिएक्शन में क्या होता है ये अभी हम देखने वाले हैं। वैसे नाम से ही पता चल रहा होगा कि कॉम्बिनेशन रिएक्शन मतलब जब दो एलिमेंट्स या दो कंपाउंड्स कंबाइन करते हैं और कुछ नई चीज बनाते हैं, इसके बारे में हम करने वाले हैं। नेक्स्ट चीज जो है, सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट जो रिएक्शन है वो है आपकी डीकॉम्पोजिशन रिएक्शन। क्या है भाई? डीकॉम्पोजिशन रिएक्शन। इन सारी चीजों के बेटा नोट्स बना के रखेंगे तो आपको हमेशा काम आएगा, ठीक है। नोट्स बनाएंगे तो हमेशा काम आएगा, लिखते रहिए इन चीजों को, शॉर्ट नोट्स बनाते रहिए अपने लिए, ठीक है। सेकेंड है डिकम्पोजिशन रिएक्शन। थर्ड जो है वो है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, आपका डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन।
All right, displacement reaction. The next one is double displacement reaction. ये सब हम करने वाले हैं, ठीक है। बिल्कुल भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। 10th class का, 9th class का सारा सिलेबस आपका यहाँ होने वाला है। NTSE की प्रिपरेशन यहाँ पे होने वाली है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे कहीं भी जाके टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। रेगुलरली चैनल के साथ अपडेटेड रहेंगे तो पूरा कंटेंट मिलेगा। उसके अलावा जो most, the most important reaction जो है इस पूरे चैप्टर की जो आपको सीखनी है, एक चीज़ जो आप 10th class से आगे 11th class में लेके जाएंगे जो हमेशा काम आएगी, वो है ये रिएक्शन जो अभी हम देखने वाले हैं, रेडॉक्स रिएक्शन। ये आपका पीछा नहीं छोड़ने वाली है रेडॉक्स रिएक्शन। बाकी सब तो हल्के फुल्के हैं, ये तो, ये तो सब हल्के फुल्के हैं। मेन जो चीज़ है वो रेडॉक्स रिएक्शन है। ये अगर सीख लिया तो 10th के बाद जब आप 11th में जाएंगे तो बहुत ईजी हो जाएगा। और यहीं से हम इसको इस तरीके से समझ के जाएंगे बेटा कि 11th में जाके आपको ऑलरेडी पता हो रेडॉक्स क्या है, ठीक है। तो ये सारी रिएक्शंस हमें करनी है, एक एक करके शुरू करते हैं और एक एक को बारीकी से समझेंगे कि कहाँ आपसे इस रिएक्शन में कुछ क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। चलो शुरू करते हैं पहली रिएक्शन से, जो कि क्या है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। कॉम्बिनेशन रिएक्शन नाम से ही आपको पता चल रहा है। कॉम्बिनेशन में क्या होता है भाई, कंबाइन करती हैं चीजें, कैसे कंबाइन करती हैं और क्या-क्या प्रोडक्ट बन सकते हैं। कॉम्बिनेशन रिएक्शन तो एज अ नेम सजेस्ट, सबसे पहले देखो आपको अगर बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है तो सबसे पहली चीज जो आपको ध्यान रखनी है वो है डेफिनेशन। बोर्ड्स में जो कि पूछी जाती है कि डिफाइन करो केमिकल, ये जो है कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या होती है, ठीक है। सो रिएक्शन क्या होता है, डेफिनेशन क्या है इसकी, व्हेन टू और मोर देन टू, दो या दो से ज्यादा, मोर देन टू, ठीक है। अब कौन कौन एलिमेंट्स, पहली चीज क्या है, टू और more than two elements. Second क्या है, कंपाउंड्स, दो या दो से ज्यादा एलिमेंट्स या दो या दो से ज्यादा कंपाउंड्स या नॉर्मली कोई भी मॉलिक्यूल्स भी कंबाइन करते हैं together to give something new, एक नया प्रोडक्ट बनता है, ठीक है। Compounds combine together, combine together to give product. आपको पता है कभी भी कोई रिएक्शन जब होती है तो उसमें राइट हैंड साइड जो लिखा जाता है वो चीज़ होती है आपकी प्रोडक्ट, और यहाँ पे जो लिखा जाता है वो है रिएक्टेंट। यानी कि जो चीज़ें कंबाइन होती हैं वो होते हैं रिएक्टेंट्स, और जो चीज़ें नया प्रोडक्ट बना है, जो फाइनल मिले, मिला है हमें, वो होता है प्रोडक्ट। तो यह प्रोडक्ट और ये है रिएक्टेंट। तो इन्होंने क्या कहा, जब दो से ज़्यादा, दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट मिलते हैं या दो या दो से ज़्यादा कंपाउंड मिलते हैं और एक नया कंपाउंड फॉर्म करते हैं, एक नया प्रोडक्ट बनाते हैं, उसको हम क्या कहते हैं बेटा जी, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। इसमें क्या है, सिंपल मॉलिक्यूल्स मिलते हैं और एक बड़ा मॉलिक्यूल बनता है, ठीक है, ये जो प्रोडक्ट होगा क्या होगा, ये सिंगल प्रोडक्ट होगा, सिंगल प्रोडक्ट होगा, ठीक है, एक ही प्रोडक्ट होगा, क्योंकि दो छोटी छोटी चीजें, तीन छोटी छोटी चीजें मिलके जब बनाती हैं उसको हम कॉम्बिनेशन कहते हैं। चलिए देखते हैं कोई एग्जाम्पल इसका, जिससे आपको क्लियर हो जाए कि कॉम्बिनेशन रिएक्शन किस तरीके की रिएक्शंस को कह सकते हैं हम। सबसे पहला जो एग्जाम्पल है, अगर हमारे पास कोई भी मेटल है, देखो यहाँ पे ना आप जितने मर्जी एग्जाम्पल ले सकते हो बेटा जी, जितने मर्जी एग्जाम्पल लिख सकते हो, बट आपको ध्यान क्या रखना होगा कि आपका क्राइटेरिया फुलफिल होना चाहिए। तो जो भी एनसीईआरटी में रिएक्शन लिखी है, जो भी बुक्स में लिखी है, उनके अलावा भी आप रिएक्शंस एग्जाम्पल ले सकते हो। इसीलिए मैं यहाँ पे ब्रॉड लेवल पे बता रही हूँ, इनमें से कोई भी एग्जाम्पल उठाएंगे वो सही होगा, ठीक है। तो जब भी मेटल ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करता है भाई, तो क्या बनाता है बेटा जी, जल्दी बताइए, कमेंट करके बताएंगे आप चीजें, ठीक है। मेटल ऑक्सीजन से कंबाइन करता है तो बनता है मेटल ऑक्साइड। क्या बनता है भाई, मेटल ऑक्साइड बन जाएगा बेटा जी। और ये जो मेटल ऑक्साइड है ये क्या होता है, एक प्रोडक्ट बना है, सिंपल प्रोडक्ट बना है दो छोटे छोटे मॉलिक्यूल से, ठीक है, एक प्रोडक्ट बन गया है। और तो ये क्या दिखा रहा है, दो छोटे मॉलिक्यूल आए, दोनों कंबाइन किए, एक नया प्रोडक्ट बन गया। तो क्या हो गया ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन, ठीक है। क्या हो गया भाई, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। मेटल कोई भी ले लो। अब आपको क्या है बेटा जी, सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आती है छोटे बच्चों को, नाइन टेंथ में जो हुए हैं बच्चे अभी, उनको प्रॉब्लम क्या आती है, आप लोग ना रिएक्शन रटने बैठ जाते हो। कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या है, this this blah blah blah, and ये एग्जाम्पल्स है, इसके दो एग्जाम्पल रट लो। ऐसा नहीं करना, आपको बस ये याद रखना है कि मेटल जब कंबाइन होगा ऑक्सीजन से तो ऑक्साइड बनाएगा, और इसमें दो छोटे मॉलिक्यूल मिलकर बड़ा मॉलिक्यूल बना रहे हैं। इसका मतलब क्या है, क्या है इसका मतलब कि ये है कॉम्बिनेशन रिएक्शन, और आप खुद से याद कर सकते हो। अब ये बन गया इसका प्रोडक्ट। जिसको प्रोडक्ट बनाना नहीं आता वो 9th class के चैप्टर जाके देखेंगे, फॉर्मूला मेकिंग जहां पे करते हैं, ठीक है। जिसको याद नहीं है जाके देखेंगे फॉर्मूला मेकिंग, आपको पता होना चाहिए सोडियम की वैलेंसी जो है 1 होती है, ऑक्सीजन की वैलेंसी माइनस टू, और इस तरीके से हम फॉर्मूला मेकिंग जब करते हैं तो ये क्या हो जाता है, Na2O, ठीक है। क्या हो गया ये Na2O। तो इस तरीके से हम और भी प्रोडक्ट बना सकते हैं, ठीक है। तो क्या हो गया, सोडियम लिया एक मेटल, ऑक्सीजन लिया एक, हमने ऑक्सीजन के साथ कंबाइन कराना तो बन गया metal oxide. This the formula of metal oxide. I hope आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कैसे दो छोटे मॉलिक्यूल मिलकर एक बड़ा प्रोडक्ट बनाते हैं और उसको हम बोलते हैं कॉम्बिनेशन रिएक्शन। क्या बोलते हैं भाई, कॉम्बिनेशन रिएक्शन, ठीक है। और भी कोई एग्जाम्पल ले सकते हैं इसका, मेटल कोई और ले लो, एल्यूमिनियम प्लस ऑक्सीजन क्या बनेगा भाई, क्या बनेगा बेटा जी, जल्दी आप कमेंट करके बताते रहें क्या मिलेगा। मिलेगा आपको Al2O3। अगेन इसको फॉर्मूला मेकिंग क्या है आपको आना चाहिए, जिनको नहीं आता उनके लिए यहाँ पे हम लिख देते हैं, सीख लो बहुत जल्दी से। 9th class में सिखाया गया था, बट आपको पता है लॉकडाउन की वजह से 9th आपने कैसे बिताई है, तो हम आपको समझते हैं। और यहाँ पे देख लीजिए, आपको अफसोस करने की जरूरत नहीं, Al2O3, ठीक है।
हमने क्या करना है, सबकी वैलेंसी उनके नीचे रखनी है और क्रॉस मल्टीप्लाई करना है A L two O three. This will be the formula of aluminium oxide. ठीक है, अब ये इक्वेशंस इसके एग्जाम्पल है, बट आपको ध्यान क्या रखना है, जब भी ऐसी इक्वेशन आप लिखेंगे क्या लिखना है साथ में, क्या लिखना है भाई, इनके हमेशा केमिकल नेम साथ में लिखने हैं, नहीं तो क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा गलत हो जाएगा, बोर्ड में मार्क्स नहीं मिलते। ठीक है, आप कहीं भी जब जाएँगे, आप कोई भी रिएक्शन या कोई भी डेफिनेशन जब आप लिखते हैं, एक तो हमेशा विद एग्जाम्पल लिखना है, दूसरा जब भी कोई Chemical Reaction लिखते हैं तो उसका, उसके साथ क्या लिखना है, उसके सारे असेंशियल्स जो हमने बताए थे, essentials to write a chemical equation, वो सारी चीजें लिखनी है, जो कि क्या है, फिजिकल स्टेट मेंशन करनी चाहिए, केमिकल नेम मेंशन करना चाहिए और इक्वेशन बैलेंस्ड होनी चाहिए। ठीक है, ये सारी चीजें ध्यान में रखते हुए अगर आप कोई भी केमिकल इक्वेशन लिखते हैं तो वो सही होगी, अदरवाइज ये एक स्केलेटल इक्वेशन है जो कि सही नहीं लिखी हुई। अब इसको करने की कोशिश करते हैं, पूरा कैसे लिखेंगे, इनको बैलेंस करके लिखते हैं और इनके केमिकल नेम के साथ लिखते हैं। तो यहाँ पे क्या है भाई, सोडियम, ये चीजें हमेशा ध्यान रखनी है, इनका हमेशा make a note of it कि कोई भी केमिकल इक्वेशन जो है वो बिना नाम के नहीं जाएगी, माइंड it. ठीक है, सोडियम ऑक्साइड, यहाँ पे क्या है एल्यूमिनियम, यहाँ पे oxygen, aluminium oxide, aluminium oxide, ये सारी चीजें ध्यान में आपको रखनी है। इसके अलावा नेक्स्ट चीज क्या करनी है, बैलेंसिंग। दोनों इक्वेशन को बैलेंस करके देखते हैं एक बार क्या होगा। ठीक है, तो पहली रिएक्शन क्या थी, Na plus O two, जिसको बैलेंसिंग आती है बहुत अच्छी बात है, जिसको नहीं आती है एक एक इक्वेशन को बैलेंस करके देखते जाएँगे तो प्रैक्टिस होती जाएगी। सोडियम क्या है यहाँ पे देखेंगे तो सबसे पहले बैलेंसिंग के लिए क्या याद रखना होता है आपको, जब भी कोई भी छोटी से छोटी इक्वेशन भी अगर आप बैलेंस करते हैं तो उसका क्राइटेरिया क्या है, हमेशा मेटल सबसे पहले बैलेंस होगा, then non metal, then oxygen और लास्ट में हाइड्रोजन। तो स्टेप्स क्या होंगे, metal, then non metal, then oxygen and then hydrogen. तो यहाँ पे देखते हैं क्या है, मेटल है सोडियम, इधर भी मेटल है सोडियम, क्या ये बैलेंस्ड है, एरो के इस साइड और एरो के उस साइड। आपको पता है बैलेंसिंग क्या फॉलो करती है, law of conservation of mass को फॉलो करती है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, हमें सोडियम को टू करना होगा तभी दोनों तरफ मेटल इक्वल होंगे। क्लियर है, मेटल हो गया बैलेंस। उसके बाद क्या है, नॉन मेटल कोई है नहीं, थर्ड पोजीशन किसकी आती है, ऑक्सीजन की। ऑक्सीजन देखेंगे रिएक्टेंट साइड में टू ऑक्सीजन आर देयर और प्रोडक्ट साइड में only one oxygen is there. तो क्या करेंगे, हमें क्या करना होगा भाई, हमें यहाँ पे ऑक्सीजन को भी बैलेंस करना होगा। तो यहाँ पे क्या कर देंगे हम, ऑक्सीजन को डबल करने के लिए टू कर देंगे। अब क्या हुआ, आपको जब भी कोई एक सेकेंड स्टेप करते हैं तो जाके पहला वाला स्टेप चेक करना पड़ता है कि वो डिस्टर्ब तो नहीं हुआ, कि वो डिस्टर्ब तो नहीं हुआ। अब जैसे ही आपने ऑक्सीजन को बैलेंस किया, यहाँ पे two oxygen are there, two oxygen are there, तो आपने देखा सोडियम इम्बैलेंस हो गया। तो क्या करना है, metal then non metal then oxygen then hydrogen, metal किया, उसके बाद नॉन मेटल किया, नॉन मेटल के बाद वापस जाके चेक करो मेटल को, ठीक है। सेम ऐसे ही नॉन मेटल के बाद ऑक्सीजन किया, ऑक्सीजन के बाद वापस जाके चेक करो। तो हर एक प्रोसेस में जब भी आप नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे, पहला स्टेप जाके वापस चेक करके, एक्सक्यूज मी, तो क्या किया हमने यहाँ पे ऑक्सीजन बैलेंस किया, तो जाके देखेंगे ऑक्सीजन से पहले वाला स्टेप बैलेंस है कि डिस्टर्ब हो गया। तो देखा ऑक्सीजन से पहले क्या था, यहाँ पे सोडियम, यहाँ पे फोर सोडियम are there and यहाँ पे दो ही है सिर्फ, तो इसको हटा के हम क्या कर देंगे भाई फोर। तो ये है आपकी फाइनल केमिकल इक्वेशन जो कि बैलेंस्ड है। इसी तरीके से बाकी इक्वेशंस भी आप बैलेंस करने की कोशिश करेंगे। अगर कोई इक्वेशन बैलेंस नहीं होती है कमेंट करके बताएंगे, हम आपकी हेल्प करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, जो एग्जाम्पल्स है उनकी हम बात कर रहे थे। नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। मेटल का ऑक्साइड बनना एक कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, इसके अलावा नॉन मेटल के ऑक्साइड्स भी, तो हम यहाँ पे नॉन मेटल लेते हैं, नॉन मेटल प्लस ऑक्सीजन अगर हम करेंगे तो यहाँ पे नॉन मेटल का ऑक्साइड बनेगा, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड, और ये भी एक कॉम्बिनेशन रिएक्शन का एग्जाम्पल है। जैसे कि हमने लिया C plus O two gives C O two, ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे N two plus O two gives N O. इस तरीके की जो इक्वेशन है ये भी क्या है, कॉम्बिनेशन इक्वेशन, यानी कि कॉम्बिनेशन रिएक्शन का पार्ट है। आप इनको भी ध्यान से देख सकते हैं। तो जब भी एग्जाम्पल करने की बारी आएंगे क्या आप रट के जाएंगे? बिल्कुल नहीं रटना है। आप देखेंगे कि कौन सी कौन सी ऐसी इक्वेशंस है जिसमें छोटे छोटे एलिमेंट्स मिलके एक बड़ा एलिमेंट बन रहा है और वही आपको लिखना है, ठीक है, उसी को आपको लिखना है। थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं, यानी कि नेक्स्ट एग्जाम्पल। अगर हम देखते हैं नॉन मेटल अपने हाइड्राइड से भी, अगर हाइड्रोजन के साथ भी रिएक्शन करता है, सॉरी नॉन मेटल अगर हाइड्रोजन के साथ भी रिएक्ट करता है तो भी वो एक कॉम्बिनेशन का पार्ट है। जैसे कि यहाँ पे लिखा हमने N two plus H two, nitrogen non metal hydrogen, ठीक है, इसके साथ कंबाइन करेगा तो हमारा बनेगा एन एच थ्री अमोनिया, ठीक है। तो इस तरीके की रिएक्शंस भी हो सकती है। जैसे कि आपके पास एग्जाम्पल्स है O2 plus H2 gives H2O, formation of water. तो ये सारी टाइप ऑफ रिएक्शन जो भी है ये एक पार्ट है कॉम्बिनेशन रिएक्शन का। इसके अलावा एक मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन जो है कॉम्बिनेशन का पार्ट है, जो आपकी एनसीईआरटी में मेंशन है, बोर्ड में भी बहुत बार पूछी जा चुकी है, अब बहुत ज़्यादा पूछ चुके हैं इसलिए NTSE में ज़्यादा पूछा नहीं जाता है, बट बोर्ड के पर्पज से वो इंपॉर्टेंट है और आपको भी आने चाहिए। और वो इक्वेशन कौन सी है, अगर हम लेते हैं this C A O plus C A O plus H two, ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। ये है सी ए ओ यानी कि क्विक लाइम, क्विक लाइम है भाई। क्विक लाइम का एक और ये तो है इसका कॉमन नेम, इसका साइंटिफिक सॉरी इसका केमिकल नेम क्या है, कैल्शियम ऑक्साइड। जब ये कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है, इसको जब हम पानी में डालते हैं भाई तो एक रिएक्शन होती है, बहुत ही विगरस रिएक्शन होती है, जिसमें क्या फॉर्म होता है, C A O H whole twice plus heat निकलती है बहुत ज्यादा, ठीक है। तो ये क्या है, कॉम्बिनेशन तो है, देखो दो छोटी चीजें मिलके एक प्रोडक्ट बन गया, बट साथ में हीट भी रिलीज हुई है। तो यहाँ पे ये कैसे टाइप की है, हमने लास्ट क्लास में बताया था कि जब भी हम केमिकल इक्वेशंस को देखते हैं तो कुछ क्राइटेरियाज होते हैं, और वहां पे हमने बताया था अगर रिएक्शन मिक्सचर में से हीट रिलीज होती है या हीट एब्जॉर्ब होती है तो उनको क्या बोलते हैं, हीट रिलीज मतलब एक्सोथर्मिक और हीट एब्जॉर्ब मतलब एंडोथर्मिक। तो यहाँ पे इस रिएक्शन में हीट रिलीज हुई है तो ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन का भी, एक्सोथर्मिक रिएक्शन का भी एक पार्ट हो गया, एक्सोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है भाई। तो ये इसी वजह से ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो रिएक्शन है ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन का पार्ट तो है ही, बट साथ में it is an example of exothermic reaction, क्योंकि यहाँ पे जो है हीट रिलीज हो रही है, बहुत ज्यादा अमाउंट में हीट रिलीज हो रही है। तो यहाँ पे देखते हैं क्या फॉर्म हुआ है। जब क्विक लाइम यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड को आपने वाटर में डाला तो ये फॉर्म हुआ जिसको हम कहते हैं स्लेक्ड लाइम, स्लेक्ड लाइम, ठीक है। और इसका नाम क्या है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट क्यों है, ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट क्यों है, अभी इसकी सारी बातें जान लेते हैं और इसमें से क्या-क्या किस तरीके से पूछा जाता है वो भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले इस रिएक्शन को कैसे पूछेंगे कि, अ, mention the reaction of slaking of lime. Lime, अ, जो है, क्विक लाइम जो है वो जब स्लेक्ड लाइम बन जाता है यानी कि स्लेकिंग ऑफ लाइम है, उसकी रिएक्शन क्या होगी, तो ये हो गया क्विक लाइम से स्लेक्ड लाइम बनना। तो इसको डायरेक्ट ना पूछ के नेम रिएक्शन की तरह भी पूछ लेते हैं कि स्लेकिंग ऑफ लाइम की रिएक्शन जो है वो लिख के बताइए बोर्ड्स में, ठीक है। दूसरा, इसको इस तरीके से पूछा जा सकता है कि name a reaction which is an example of combination reaction as well as exothermic reaction. Combine तो होती है चीजें, बट कंबाइन होने के साथ साथ हीट भी रिलीज होती है। तो ये एग्जाम्पल परफेक्ट एग्जाम्पल है, आपकी एनसीईआरटी में मेंशन है। तो ये किस तरीके से पूछा जा चुका है, वर्ड इक्वेशन की तरह पूछा जा चुका है। ये कॉम्बिनेशन और एक्सोथर्मिक दोनों का कंबाइंड एग्जाम्पल की तरह भी पूछा जा चुका है। थर्ड अगर हम देखते हैं तो ये पूछा जाता है अपने यूटिलिटी के हिसाब से। मतलब हम क्या करते हैं, बोर्ड में आजकल जो, अ, क्वेश्चन आ रहे हैं वो प-, उनके एप्लीकेशन बेस्ड आ रहे हैं, ठीक है। डायरेक्ट आपसे ये नहीं पूछेगा C A O plus H two क्या बनता है, बहुत बच्चों ने रट रखा है, ठीक है। तो कैसे पूछा जाता है भाई ये, ये पूछा जाता है एप्लीकेटिव पार्ट से कि देयर इज वन कंपाउंड जिसको हम पानी में मिलाते हैं तो दूसरा कंपाउंड बनता है, और that chemical compound, that chemical is used for the white washing of walls. पहले के टाइम में, पुराने टाइम में जब वॉल्स जो होती थी घर की वो पूरी वाइट होती थी, उसमें जो पेंट यूज होता था वो एक्चुअल में पेंट नहीं होता था, वो क्या होता था, slaked lime. It is a white colour. और ये जो वाइट कलर जो है स्लेक्ड लाइम का, यही पुराने टाइम में जो वॉल्स होती थी उनको वाइट करने के लिए यूज किया जाता था। तो ये इस तरीके से एप्लीकेशन बता के पूछेंगे कि कंपाउंड है जिसको हमने पानी में डाला तो वहाँ से बहुत हीट रिलीज हुई और उसके बाद जो उसका सोल्यूशन बना उसको हम वाइट वॉशिंग के लिए यूज करते हैं। तो वो कंपाउंड क्या है, वो Chemical Reaction क्या है, ये सब लिख के बताइए। तो तीन तरीके से पूछा जा सकता है। थर्ड क्या था, एप्लीकेटिव पार्ट। तो आपको पता होना चाहिए कि ऐसी कौन सी Equation है, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये पहले चैप्टर की Equation जिसमें हीट रिलीज होती है, ठीक है। और हीट रिलीज होने के बाद जो ये स्लेक्ड लाइम बचा है, ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, it is used for white washing, ठीक है। तो एप्लीकेशन आपको हर चीज की याद रखनी है, because अब का आजकल जो पेपर आ रहा है आपका बोर्ड्स में भी या कहीं भी, वो एप्लीकेटिव पार्ट पे बहुत ज्यादा आ रहा है, ठीक है। आपके जो सीनियर्स थे they were the lucky ones जिनका बोर्ड exam ही नहीं हुआ, बट आप लोग के exam हो भी सकते हैं। हम आ, बस प्रे कर सकते हैं कि कोई थर्ड या फोर्थ वेव ना आए, ठीक है। तो इतना तो हम अज्यूम कर ही सकते हैं कि 10th में हो तो exam की तैयारी तो करनी ही पड़ेगी। अगर बोर्ड्स नहीं भी होते हैं तो स्कूल में तो exam होंगे, उसी के बेसिस पे असेसमेंट होगा। तो आपको अब तो ज़्यादा कॉशियस होना पड़ेगा क्योंकि आपको हर दिन वॉच किया जा रहा है और वही आपके बोर्ड्स का रिजल्ट भी बन सकता है if you guys are not lucky enough, ठीक है। तो इसमें क्या है, आपको आपको पूरे साल अपनी परफॉर्मेंस मेंटेन करनी पड़ेगी बेटा। पहले क्या होता था कि स्कूल में जैसा मर्जी परफॉर्मेंस आए, हम तो बोर्ड्स के टाइम पे पढ़ेंगे और अच्छा करके जाएँगे, दो महीने में तैयारी करेंगे, चल हो जाएगा अपना मामला। बट यहाँ पे दिक्कत क्या है, अभी आपको पूरा साल आपके टीचर्स वॉच कर रहे हैं और उन्हीं टीचर्स के हाथ में आपके मार्क्स है, तो बिगाड़ना मत, है ना उनसे। तो ये चीज़ें ध्यान रखनी है। तो ये एक एक छोटी छोटी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, डिटेलिंग आपको पता होनी चाहिए। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट चीज़ जो है इसमें, ये हो गया इंपॉर्टेंट पार्ट। अब इसी रिएक्शन का एक इंपॉर्टेंट पार्ट जो है, जो सिर्फ इस रिएक्शन से रिलेटेड है, जो सिर्फ इस question में पूछा जाता है, यहीं पे आपको बता देती हूँ कि ये जो स्लेकिंग ऑफ लाइम है, ये व्हाइट वॉशिंग के लिए यूज क्यों करते हैं, स्लेक्ड लाइम जो है, इसमें ऐसा क्या है। तो ये जो स्लेक्ड लाइम हमारा बना है C A O H whole twice, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है भाई, थर्ड चैप्टर में भी है ये, 10th के थर्ड चैप्टर में भी ये रिएक्शन फिर से है। तो जब ये C A O H whole twice है, ये सी ओ टू एटमॉस्फेयर में जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसके साथ कंबाइन करता है, उसके साथ इंटरेक्ट करता है, उसके कंटेक्ट में आता है, तो ये क्या फॉर्म करता है, ये फॉर्म करता है C A C O three. C A C O three form होता है and you very well know C A C O three क्या है, लाइमस्टोन, लाइमस्टोन है ये, ठीक है भाई।
ये है लाइमस्टोन और ये लाइमस्टोन सोचो आपने दीवार पे स्लेक्ड लाइम लगाया था, ठीक है? थोड़े दिनों बाद ही CO2 से कंबाइन कर करके वो बन चुका है मार्बल लाइमस्टोन ये मार्बल होती है, ठीक है? इसी को मार्बल कहते हैं और वो शाइन देता है। सी ए सी ओ थ्री क्या होता है? थोड़ा शाइन देता है। तो पहले के लोग बहुत ही स्मार्ट थे, वो क्विक लाइम लाते थे स्लेक्ड लाइम बनाते थे, दीवारों पे लगाते थे और दीवारों पे लगाने के बाद उसको मार्बल में यानी कि लाइमस्टोन में कन्वर्ट कर देते थे, ठीक है? जिसकी वजह से वॉल्स जो बहुत ही वाइटिश और शाइनी नजर आती थी। इसलिए ये जो सेट ऑफ रिएक्शन है ये आपको पूछा जाएगा पूरे कॉम्बिनेशन पार्ट में ही कि ये जो है व्हाइट वॉशिंग के लिए यूज होता है। वर्ड इक्वेशन आ सकती है यहाँ से, जिसमें आपको दोनों रिएक्शंस याद करनी पड़ सकती है। पहला स्टेप क्या था? Slaking of lime, lime quick lime लिया, स्लेक लाइम बनाया, स्लेक लाइम को जब CO2 से रिएक्ट कराया, this is the final product जो हमारे वॉल्स पे होता है CaCO3। Now you see आपके आसपास कितनी सारी Chemical Reaction हो रही होती है। इनफैक्ट हम कह सकते हैं कि जो भी चीजें आपके आसपास हो रही सब में कोई ना कोई केमिकल इक्वेशन है, आपको बस वॉच करना है। तो केमिस्ट्री इज ऑल अबाउट आपको आपकी अवेयरनेस क्या है, ठीक है। जो भी चीज़ आप सुबह उठने से शाम को सोने तक यूज़ करते हैं, हर चीज़ में कहीं ना कहीं केमिस्ट्री इन्वॉल्व है। कपड़े जो आप पहनते हैं, खाना जो आप खाते हैं, प्रोसेसेस जो आपके इनसाइड योर बॉडी हो रहे होते हैं, जो एक्सचेंज आप कर रहे हैं, एयर एक्सचेंज कर रहे हैं, जो भी प्रोसेस आपके पास सुबह उठने से शाम को सोने या फिर सोने के बाद भी हो रहा होता है, it is all about chemistry. और केमिस्ट्री अगर सीखनी है तो आपको ऑब्जर्वेंट बनना पड़ेगा, आपको आसपास की चीज़ें ऑब्जर्व करनी होंगी। मेडिसिन के लेबल देखते रहा करो, कोई भी चीज़ें खरीदते हो उनके पीछे केमिकल कंपाउंड लिखे हो तो उनको देखते रहा करो, केमिस्ट्री से थोड़ा क्लोजनेस लेके आओ, ठीक है। जब तक आप फील नहीं करोगे केमिस्ट्री आपको डराएगी। नाइन टेंथ वालों के साथ यही होता है, वो सोचते हैं Chemical Reaction है, रटते रहो, कहीं भी कुछ भी बन जाता है, समझ ही नहीं आता। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आपने उनको समझा नहीं है, आपने बस ये समझा है कि ये चीज़ है, इसको रटना ही एग्जाम में आएगी, इस तरीके से नहीं करना, ठीक है। तो कैसे करना है, हमें एप्लीकेटिव पार्ट से चीज़ों को देखना है कि ये चीज़ कहाँ यूज हो सकती है, ठीक है भाई। तो ये जो सेट ऑफ रिएक्शन है ये बहुत इंपॉर्टेंट था जो आपको याद रखना है। कॉम्बिनेशन रिएक्शन में हमें एक ऐसी एग्जाम्पल जो कि एक्सोथर्मिक भी होती है और जिसका एक बहुत ही ज़्यादा यूटिलिटी है और जो बहुत ही कॉमनली पूछी जाती है एनसीईआरटी में, ठीक है। तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन हमारी हो चुकी है, और भी एग्जाम्पल बहुत सारे हैं, हम देखते रहेंगे उनको भी, ठीक है। जहां भी आपको कोई भी इक्वेशन लिखी मिलती है आप उसको ऑब्जर्व करिए कि क्या ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन है कि नहीं है। हमें बार बार एग्जाम्पल रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो थोड़ी सी रिएक्शन दी हुई ना बेटा आपके एनसीईआरटी में, उसी में से आप एग्जाम्पल ढूंढ सकते हो। कोई भी रिएक्शन हो उसको देख लो ये कॉम्बिनेशन है कि नहीं है। अगर छोटे छोटे दो तीन चीज मिलके एक बड़ी चीज बन रही है, दैट इज कॉम्बिनेशन रिएक्शन। जैसे रस्टिंग ऑफ आयरन भी है, वो भी एक कॉम्बिनेशन रिएक्शन का ही पार्ट है। क्या होता है रस्टिंग ऑफ आयरन, बता सकते हैं? Comment करके बताइए रस्टिंग ऑफ आयरन की रिएक्शन क्या है। क्लास एट्थ में पढ़ाया जाता है, you must know this thing, आपको पता होना चाहिए। बट आपका जो अभी पिछला टाइम गया बहुत बुरा, यानी कि कोविड की वजह से जो क्लासेस आपकी हुई है बहुत ही गंदे तरीके से गई है, तो you might not be knowing it. अगर नहीं पता है तो देख लीजिए, इधर मैं बता देती हूँ, अदरवाइज आपको पता होना चाहिए, आठवीं कक्षा का है। और अगर आप NTSE की प्रिपरेशन कर रहे हो तो एट्थ क्लास की केमिस्ट्री करना बहुत ज़रूरी है। वहाँ से जो आपका चैप्टर है फ्लेम एंड कंबशन, उसके अलावा पॉलीमर जो चैप्टर है आपका, वहाँ से क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। जो फाइबर एंड प्लास्टिक और ये सब वाला चैप्टर है, यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं NTSE में, जो कि 10th में एग्जाम है होता, उसमें एट्थ का सिलेबस भी आता है, तो आपको ध्यान रखनी है चीज़ें। तो रस्टिंग ऑफ आयरन में क्या होता है भाई, आयरन होता है, ऑक्सीजन होता है, वाटर होता है, सब कुछ मिलके बना देते हैं F E two O three dot X H two O, ठीक है। तो क्या किया, कॉम्बिनेशन हुआ, छोटी छोटी तीन चीज़ें मिलके एक कंपाउंड बना दिया F E two O three dot X H two O, जिसको हम कहते हैं रस्ट है ये, ठीक है। This is the formula of rust, जो भी आपके आसपास होता है। कभी भी आयरन का कोई पीस अगर एक्सपोज हो जाता है एटमॉस्फेयर से और मॉइस्चर से, तो वो रस्ट बना लेता है। This is the process, again it is an example of combination reaction, ठीक है। तो रिएक्शंस होती रहेंगी आपके आसपास, बहुत सारे एग्जाम्पल आपको मिलते रहेंगे, you just need to identify them कि ये कौन सा टाइप है, ठीक है। आपको टाइप पता होना चाहिए। This is just a classification of all the processes that you have seen ever, ठीक है। अभी इस चैप्टर में जो कर रहे हैं हम क्लासिफिकेशन कर रहे हैं, ठीक है। तो ये था। इसके अलावा कॉपर की रस्ट भी आप देखते हैं, कोई भी और रस्ट देखते हैं, तो इस तरीके से आप N number of examples are there. आपको जहां मिलती है, जो इक्वेशन मिलती है, जिस काम के लिए मिलती है, आप उसको, जैसे आपको मैंने बोला कि भाई बैलेंसिंग की एक शीट है, असाइनमेंट है, उसको करेंगे, तो आप बैलेंसिंग करते करते ये भी देख लेंगे कि ये कौन से टाइप की रिएक्शन है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको वॉच करना पड़ेगा, आपको थोड़ा ऑब्जर्वेंट बनना पड़ेगा। नेक्स्ट टाइप की हम रिएक्शन कर लेते हैं आज की क्लास के लिए। नेक्स्ट टाइप जो है रिएक्शन का है वो है डीकॉम्पोजिशन रिएक्शन। कॉम्बिनेशन मतलब कंबाइन करना, डिकम्पोज मतलब ब्रेक करना। डीकॉम्पोजिशन रिएक्शन हम करने वाले हैं अभी, ठीक है। डीकॉम्पोजिशन रिएक्शन, ठीक है। तो कॉम्बिनेशन के बाद हम कर रहे हैं डीकॉम्पोजिशन रिएक्शन। और डीकॉम्पोजिशन रिएक्शन में क्या होता है, जैसे कॉम्बिनेशन में दो छोटी चीजें मिलकर एक बड़ा कॉम्प्लेक्स थोड़ा कंपाउंड बनाया था उन्होंने, ऐसे ही डीकॉम्पोजिशन में कोई एक बड़ा मॉलिक्यूल, कोई एक जाइंट मॉलिक्यूल जो होता है उसको हम ब्रेक करते हैं छोटे छोटे पीसेस में, उसके टोटे टोटे कर देते हैं, वही होता है डीकॉम्पोजिशन। तो आप देखिए आपको अभी करना क्या है, पहले कंबाइन करना था, अभी ब्रेक करना है, और ब्रेक करने के लिए आपको कोई ना कोई एनर्जी देनी पड़ेगी, और वो जो एनर्जी है उसी के हिसाब से डीकॉम्पोजिशन रिएक्शन जो है वो तीन पार्ट्स में है, जिसमें अलग-अलग एनर्जी देके अलग-अलग तरीके से आपका टारगेट क्या है, सामने वाले को तोड़ना। आपके पास तरीके क्या है, उसको पीट के तोड़ो, मार के तोड़ो, करंट लगाओ, कैसे करो, कुछ भी करो, ठीक है, आपको उसको तोड़ना है। तो यहाँ पे जो है ये तीन पार्ट होते हैं इसके, जो अलग-अलग एनर्जी प्रोवाइड करके हम अलग-अलग तरीके से बॉन्ड्स को ब्रेक कर सकते हैं। तो decomposition reaction is of three type. पहला टाइप जो है वो है थर्मल डीकम्पोजिशन रिएक्शन। क्या है भाई? Thermal decomposition reaction. Thermal decomposition reaction. अब इसमें क्या होता है, थर्मल डीकम्पोजिशन में क्या होता है, as the name suggest, thermal मतलब टेम्परेचर। तो आपने सामने वाले कंपाउंड को तोड़ना है और कैसे तोड़ना है, एनर्जी प्रोवाइड करके। And energy in which form, यहाँ पे कौन सी एनर्जी यूज किया आपने, थर्मल, यानी कि हीट आपने किया है, टेम्परेचर आपने प्रोवाइड किया है, जिससे सामने वाला मॉलिक्यूल ब्रेक हो गया। ठीक है, तो क्या है थर्मल डीकम्पोजिशन रिएक्शन। सेकंड क्या है, अच्छा हीट जो है उसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, आपने हीट प्रोवाइड करी, हीट को रिप्रेजेंट करते हैं इस तरीके से, एक डेल्टा से, ठीक है, डेल्टा से रिप्रेजेंट करते हैं Chemical Reaction के ऊपर। अगर ये डेल्टा का साइन आपको दिख जाता है, इसका मतलब इस Chemical Reaction को करने में आपको हीट प्रोवाइड करनी पड़ी है, Chemical Reaction को हीट देनी पड़ी है, तब जाके उसने हीट एब्जॉर्ब करके वो रिएक्शन करी है। ठीक है, तो हम कर रहे हैं डिकम्पोजिशन रिएक्शन और फर्स्ट पार्ट है थर्मल डिकम्पोजिशन, जिसमें हीट देके आपने सामने वाले को तोड़ना है और हीट को रिप्रेजेंट करते हैं डेल्टा से। सेकंड टाइप हम देख लेते हैं किस तरीके से तोड़ सकते हैं। सेकंड इज सनलाइट, यानी कि एनर्जी का दूसरा सोर्स, ठीक है, सनलाइट। ठीक है, सनलाइट से अगर हम तोड़ते हैं तो इसको हम कहते हैं फोटोकेमिकल डीकम्पोजिशन। फोटोकेमिकल डीकम्पोजिशन, ठीक है, सनलाइट प्रोवाइड कराई थी और इसको बोलते हैं photochemical decomposition. Photo means, photo जो है यहाँ पे वर्ड है ये सनलाइट को रिप्रेजेंट करता है और केमिकल डिकम्पोजिशन, जब सनलाइट किसी केमिकल को डिकम्पोज कर देती है, इसको हम या तो फोटोलाइसिस कहते हैं, लाइसिस मतलब ब्रेक होना, ठीक है, इसको कहेंगे फोटोलाइसिस भी कह सकते हैं हम। तो photo represent sunlight and lysis means breakdown, किसी भी चीज को ब्रेक कर देना। ठीक है, तो सनलाइट प्रोवाइड करके किसी चीज को, किसी कंपाउंड को दो में या तीन में या मोर देन टू में ब्रेक कर देना, या फिर, अ, जो है, हाँ सनलाइट ही पढ़ रहे हैं हम यहाँ पे, ठीक है। अब इसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, सनलाइट जो है उसको, जैसे कि हमने हीट को डेल्टा से रिप्रेजेंट किया, अब हम हर रिएक्शन के ऊपर इतना बड़ा सनलाइट तो लिख नहीं सकते, तो इसको भी रिप्रेजेंट करते हैं किसी से। Since it is a form of energy और ये एनर्जी सनलाइट की फॉर्म में है, तो ये जो एनर्जी है इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं एच न्यू से, H nu, this thing is called N U, nu, ठीक है। क्या है ये, अ, इसको ऐसे रिप्रेजेंट क्यों करते हैं, क्योंकि ये जो हमारा फॉर्मूला है ये है E is equals to H nu, और ये जो एनर्जी है, ये सनलाइट की जो एनर्जी है उसको रिप्रेजेंट करते हैं एच न्यू से। एच यहाँ पे जो है it is Planck's constant, प्लैंक्स कांस्टेंट, ठीक है। और न्यू जो है यहाँ पे it is the frequency of that sunlight. Nu क्या है भाई? फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी ऑफ सनलाइट, जो भी इसको ब्रेक करने में यूज होगी। तो यानी कि जो भी सनलाइट आ रही है वो कितनी एनर्जी प्रोवाइड करेगी उसको हम ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं, nu multiplied by H. H क्या है? प्लैंक्स कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू फिक्स होती है, ठीक है। इनको मल्टीप्लाई करके हम एनर्जी निकाल सकते हैं, बट यहाँ पे हमें ये सब नहीं करना है, ये सब फिजिक्स का पार्ट है, ये सब केमिस्ट्री में हम बाद में पढ़ेंगे इलेवेंथ क्लास में। बट यहाँ पे सिर्फ आपको रिप्रेजेंट करना है कि जहाँ पे भी सनलाइट आएगी आप उसके ऊपर एच न्यू लिख देंगे, जो कि अंडरस्टूड है कि वो वहाँ से आपको सनलाइट प्रोवाइड कराई जा रही है उस रिएक्शन को कराने में, ठीक है। तो दो देखे हमने, थर्मल डिकम्पोजिशन हीट से, फोटो, फोटोकेमिकल या फिर फोटोलाइसिस डिकम्पोजिशन जो है ये है सनलाइट से, और सनलाइट को रिप्रेजेंट करते हैं एच न्यू से। H is Planck's constant here and nu is frequency of sunlight, और इसको हम ई से रिप्रेजेंट करते हैं, यानी कि ये एनर्जी है जो कि एच न्यू के बराबर है, ठीक है। थर्ड जो हम टाइप देखते हैं डिकम्पोजिशन रिएक्शन का, third type of decomposition reaction है, ये कैसे होता है बेटा? तीसरा तरीका, कोई हीट करने से भी नहीं माना, कोई सनलाइट में रखने से भी नहीं माना, और क्या सोर्सेज है हमारे पास एनर्जी के, ठीक है, और सोर्सेज है करंट लगाना, ठीक है। यानी कि जो बिल्कुल ही नहीं मानता, आपको पता है ना, जो इंसान बिल्कुल ही पागल हो जाता है उनको कहाँ भेजते हैं? पागल खाने। वहाँ पे क्या होता है, <laughs> वहाँ पे शॉक थेरेपी दी जाती है, ठीक है। शॉक थेरेपी में क्या होता है, आपको माइल्ड, अ, शॉक दिए जाते हैं, इलेक्ट्रिक शॉक, जिससे आपका दिमाग जो है ठिकाने आ जाए। तो ऐसे ही जो टूट नहीं रहे थे किसी भी तरीके से, उनका दिमाग ठिकाने लाने के लिए, इनको तोड़ने के लिए यहाँ पे इनको भी हम शॉक थेरेपी देंगे, यानी कि इनका भी हम इलेक्ट्रिसिटी से ट्रीटमेंट करेंगे। और ये क्या है, जब हम इलेक्ट्रिसिटी के फॉर्म में एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, it is known as electrolysis. Electrolysis, यहाँ पे इलेक्ट्रो मीन्स इलेक्ट्रिसिटी, अगर हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करके किसी को भी ब्रेक करते हैं, ठीक है। तो तीन टाइप ऑफ एनर्जी हमने यूज करी, पहली क्या थी, heat, then sunlight and here electrolysis. Electrolysis हमें पढ़ना है जब भी हम किसी भी चीज को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करके उसको दो कंपाउंड्स में ब्रेक करते हैं या दो मॉलिक्यूल्स में ब्रेक करते हैं, ठीक है भाई। तो थ्री टाइप्स ऑफ चीजें हमने पढ़ी है, एक एक करके अब इनको पढ़ना शुरू करते हैं। डिकम्पोजिशन तीन टाइप का होता है, तो पहले स्टार्ट करते हैं थर्मल डिकम्पोजिशन से। इलेक्ट्रोलाइसिस बिल्कुल अलग है, इसको हम लास्ट में पढ़ने वाले हैं, पहले थर्मल और फोटोकेमिकल देख लेते हैं, ठीक है। तो थर्मल जो है वहाँ से शुरू करेंगे, थर्मल डीकम्पोजिशन। तो अगेन हमने क्या करना है, सबसे पहली चीज, सबसे पहली चीज जो हमें करनी है वो करनी है डेफिनेशन।
कैसे डिफाइन करें। तो डेफिनेशन क्या है? थर्मल डीकम्पोजिशन। थर्मल मतलब टेम्परेचर, डीकम्पोजिशन ब्रेक करना, तो बनाएंगे खुद से डेफिनेशन। Comment करके बता दिया करो अपनी सारी चीज़ें, कैसा आप महसूस कर रहे हैं, ये, ये सब चीज़ें कैसी आपको लग रही हैं। चलिए, तो थर्मल डीकम्पोजिशन जो है कि when a single product, when a single reactant, कोई भी एक सिंगल रिएक्टेंट जो होता है, after providing energy breaks down into two और मोर देन टू प्रोडक्ट्स, ठीक है। और यहाँ पे एनर्जी क्या है? थर्मल एनर्जी, ठीक है। तो thermal decomposition, it is a decomposition reaction, it is a decomposition reaction in which, in which one reactant या single reactant is decomposed into two or more than two, two or more than two products in presence of heat. यानी कि जब भी कोई एक सिंगल रिएक्टेंट दो या दो से ज्यादा प्रोडक्ट में ब्रेक कर दिया जाता है in presence of heat, that is called, that process is called thermal decomposition reaction. Now again इसके एग्जाम्पल जो है, मैंने कहा डेफिनेशन जब तक इनकम्प्लीट है जब तक एग्जाम्पल नहीं आए, एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल के बिना कुछ भी नहीं है। तो हमने देखा थर्मल डीकम्पोजिशन जो है इसका एग्जाम्पल अगर हम कोई देखेंगे तो सबसे पहली जो रिएक्शन जो माइंड में आती है वो है सी ए सी ओ थ्री, क्योंकि एनसीईआरटी में ये रिएक्शन बहुत ज़्यादा मेंशन्ड है और हम जब भी 10th का सिलेबस करते हैं we try to, uh, retain our limits up to NCERT, क्योंकि अगर आपका NTSE का भी पेपर होता है, माइंड इट, NTSE के पेपर में भी एनसीईआरटी से बाहर कभी कुछ नहीं आता, ठीक है, बाहर कभी नहीं आता उससे बाहर, ठीक है। बस आपको उसको थोरली पढ़ना जरूर पड़ता है, एनसीईआरटी की यही खास बात है, ठीक है। तो आपको जो प्रोडक्ट मिलता है वो है C A C O three when heated, जब उसको हीट किया जाता है, थर्मली डिकम्पोज किया जाता है, it will give you C A O plus C O two. तो क्या देखा आपने कि यहाँ पे सी ए सी ओ थ्री जो है वो ब्रेक हो रहा है C A O plus C O two में। तो यहाँ पे कैसे हुआ? हीट प्रोवाइड करने से। तो इनके केमिकल नेम लिखने हैं आपको। केमिकल नेम क्या है? Calcium chloride, sorry calcium carbonate, या फिर आपको लाइमस्टोन भी लिख सकते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट ये क्या है? क्विक लाइम, ठीक है, या फिर कैल्शियम ऑक्साइड, और ये अपना CO2 है छोटा मोटा, इसको लिखने की जरूरत नहीं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा calcium carbonate when heated gives calcium oxide plus CO2। This is the example of thermal decomposition जो कि आपकी बुक में मेंशन है। इसके अलावा भी कोई एग्जाम्पल्स है वो देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, FeSO4 जो है उसको जब हम हीट करते हैं तो आपको मिलता है Fe2O3 plus SO2 plus SO3, ठीक है, Fe2O3 plus SO2 plus SO3। तो ये जो रिएक्शन है इसको आपने देखना है, इसमें क्या हुआ, सिंगल रिएक्टेंट FeSO4 है, उसके बाद Fe2O3, SO2 और SO3, तीन आपके प्रोडक्ट्स बन गए हैं। तो इसमें भी क्या हुआ, जब आपने एक सिंगल रिएक्टेंट को एनर्जी प्रोवाइड करी यानी कि हीट प्रोवाइड करी, वो ब्रेक हो गया तीन अलग अलग प्रोडक्ट्स में। तो ये भी क्या है, it is an example of thermal decomposition reaction, यानी कि हीट प्रोवाइड करी और डिकम्पोज हो गया, it is an example of thermal decomposition reaction. इसको आपने याद रखना है। ऐसे और भी एग्जाम्पल्स होंगे तो आपको क्लासिफाई करने हैं, ऐसे एग्जाम्पल्स को उठा के लाना है और देखना है कि कौन-कौन से थर्मल डिकम्पोजिशन के एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है भाई। तो ये हो गया thermal decomposition reaction. I hope आपको क्लियर होगा कि किस तरीके से हमें आइडेंटिफाई करना है कि कोई भी एग्जाम्पल थर्मल, अ, डिकम्पोजिशन का है या फोटोकेमिकल है या इलेक्ट्रिक, अ, इलेक्ट्रोलाइसिस है। इसके अलावा बाकी रिएक्शंस को भी ऐसे ही आइडेंटिफाई करना है। नेक्स्ट हम मूव करते हैं जो हमें पढ़ना है। देखो अब ये जो है डीकम्पोजिशन रिएक्शन पूरा भी एक साथ पूछा जा सकता है, बहुत ज़्यादा डिस्क्रिप्टिव अगर क्वेश्चन है जो कि आजकल कम आते हैं आपके बोर्ड्स में। उसके अलावा आपको पार्ट्स एंड पार्सल में पूछ सकते हैं, जैसे थर्मल अलग पूछ लिया, फोटोकेमिकल, इसके अलावा एप्लीकेटिव पार्ट से भी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं सेकंड हम पढ़ते हैं जो कि है फोटोकेमिकल डिकम्पोजिशन। क्या है भाई, फोटोकेमिकल डीकम्पोजिशन रिएक्शन। अब इसमें क्या है, फोटोकेमिकल डीकम्पोजिशन में क्या है, यानी कि आपने सनलाइट प्रोवाइड कराई और वो डीकम्पोज हो गया, और ऐसी रिएक्शन को हम कहते हैं फोटोकेमिकल डीकम्पोजिशन। तो डेफिनेशन क्या होगी, whenever a single reactant is break, reactant breaks down into simpler products by providing sunlight या फिर in presence of sunlight, whatever you want, ठीक है। कभी भी ना बुक वाली डेफिनेशन रटने की कोशिश मत करना, आप पहले चीज़ों को समझो, खुद से डेफिनेशन बनाओ। जैसे कि आपको पता है इसमें क्या हो रहा है, आपको पता है कि photochemical decomposition reaction, a reaction in which chemicals are decomposed in presence of sunlight.
कुछ नहीं करना, कोई गलत नहीं कर सकता आपकी इस डेफिनेशन को। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि आपको पता है, आपने जो वर्ड्स लिखे हैं उन एक एक का मतलब आपको पता है। आप कुछ भी रट के लिख के आएंगे, ज़रूरी नहीं है कि आप जो लिखे हैं अपनी तरफ से वो गलत होगा, आपका मतलब सही होना चाहिए। डेफिनेशन कोई ऐसे रट के बता के नहीं जाता कि यही चीज़ डेफिनेशन होनी चाहिए, इसके अलावा जो लिखा गलत नहीं, आपके वर्ड सही होने चाहिए, ठीक है। तो फोटोकेमिकल डिकम्पोजिशन का हो गया हमारा। इसके एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, ठीक है। और आपको एच न्यू जो है वो सन, सनलाइट को रिप्रेजेंट करता है। एग्जाम्पल जो इसके मोस्ट कॉमन वो देख लेते हैं, बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है ये एग्जाम्पल। AgCl जो है in presence of H nu will give you Ag plus Cl2, यानी कि सिल्वर क्लोराइड है, जब भी उसको एच न्यू यानी कि सनलाइट से एक्सपोज करते हैं तो हमारा प्रोडक्ट बनता है Ag plus Cl2, ठीक है, Ag plus Cl2। ऐसे ही AgBr का भी हमारा जो है प्रोडक्ट बनता है Ag plus Br2, ये आपके प्रोडक्ट बनते हैं। दोनों में सनलाइट के प्रेजेंस में डिकम्पोजिशन हो गया, ब्रेक हो गई है चीजें छोटे प्रोडक्ट्स में, यानी कि छोटे एलिमेंट्स में ब्रेक हो गई है। तो ये भी एग्जाम्पल है फोटोकेमिकल डिकम्पोजिशन का। अब ये क्वेश्चन, ये this particular set of equation कैसे पूछा जाता है, क्योंकि ये AgCl और AgBr जो है ये वेरी सेंसिटिव टू सनलाइट है, ठीक है। तो पहली चीज जो पूछी जाती है, क्योंकि सनलाइट तो मिलता ही ब्रेक हो जाएंगे, तो पहली चीज पूछी जाती है कि why AgCl and AgBr are stored in black coloured bottles, black colour के बोटल्स में क्यों इनको स्टोर किया जाता है, ठीक है। तो आपके पास आंसर है क्योंकि ये चीजें ऐसी हैं जो सनलाइट से एक्सपोज होते ही ब्रेक हो जाएंगी, डिकम्पोज हो जाएंगी। तो आपके पास एक, इसका रीजन क्या होगा, क्योंकि they are very sensitive to sunlight, और आपको रिएक्शन मेंशन करनी होगी कि the moment they are exposed to sunlight they will break into Ag plus Cl2, ठीक है। तो पहली चीज किस तरीके से पूछे गई फोटोकेमिकल एप्लीकेशन पार्ट से कि AgCl और AgBr की bottles are black in colour, why, ठीक है। तो इस तरीके से पूछे जा सकते हैं क्योंकि they are sensitive to sunlight. Second तरीके से जो पूछी जा सकती है वो ये है कि name one compound which is used in black and white photography. Black and white photography जो पुराने टाइम में, अ, ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी होती थी, उस टाइम पे क्या होता था, फोटोज को ना ऐसे वॉश कराना पड़ता था, ठीक है। आजकल तो प्रिंटर्स हैं, प्रिंट करा लेते हैं, पहले फोटोज ना वॉश होते उनके नेगेटिव लेके फिर वॉश कराना पड़ता था उनको। तो उस टाइम पे ना एक डार्क रूम में करते थे ये सारा काम, डार्क रूम में, ठीक है, क्योंकि वहां पे this solution was use to wash them. और ये अगर एक्सपोज हो गया जरा सा भी आपका, अ, सनलाइट से तो ये काम का नहीं रहेगा। तो ये जो है ये रिएक्शन किसकी एप्लीकेशन है, it was used in black and white photography. जब पहले जो फोटोग्राफी होती थी पुराने टाइम में, उनमें दिस थिंग वाज यूज्ड, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये इक्वेशन जो है इसकी पर्टिकुलरली जो मोस्ट इंपॉर्टेंट तरीका है वो पूछने का वो यही है, एप्लीकेशन पार्ट से AgCl और AgBr को स्टोर क्यों करते हैं ब्लैक कलर की बोटल्स में, और name one compound which is used in black and white photography, ठीक है। इसके अलावा जो इसका एग्जाम्पल है वो है पेरोक्साइड, H2O2 जो है H two O two है, जब ये भी जब सनलाइट से एक्सपोज होता है तो it will give us H two O plus O two. इस तरीके से ब्रेक हो जाता है, ये भी सेंसिटिव टू सनलाइट है परऑक्साइड, ठीक है। तो ये भी इसका थर्ड एग्जाम्पल हो गया। AgCl, AgBr के अलावा H2O2 भी एक ऐसी चीज है जो कि आपका जो सनलाइट है उसके बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है और ब्रेक हो जाती है, ठीक है भाई। तो ये जो चीज़ें हैं आज हमने पढ़ी, क्या क्या पढ़ी है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या होती है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन के अलावा डीकम्पोजिशन रिएक्शन की दो चीज़ें हमने पढ़ ली हैं, thermal decomposition and photochemical decomposition. Next class में हम करने वाले हैं इलेक्ट्रोलाइसिस, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इलेक्ट्रोलाइसिस, और उससे directly as it is question आते हैं। उसके अलावा NTSE में भी इलेक्ट्रोलाइसिस से क्वेश्चन आ सकते हैं अगर कोई फर्स्ट चैप्टर से क्वेश्चन सेलेक्ट करेगा तो, it is the favourite topic, ठीक है। तो इलेक्ट्रोलाइसिस से क्वेश्चन आएंगे, इसलिए हम उसको नेक्स्ट क्लास में करने वाले हैं। अभी आपने दो रिएक्शन, जो तीन रिएक्शन आज पढ़ी है उनको ध्यान से करेंगे, कोई डाउट आता है पूछेंगे, कमेंट करके बताएंगे। अगर आपको ये पूरा लेक्चर, अगर आपको ये पूरी सारी क्लासेस और Ved Science Foundation का ये इनिशिएटिव अच्छा लगा है कि हम आपको जो पूरा content free of cost provide कर रहे हैं, तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा आपको जो भी वीडियो यहाँ पे जा रही है चैनल पे, उसका असाइनमेंट अगर आपको चाहिए तो वो आपको मिलेगा Telegram Channel पे, जिसका लिंक है at the rate Ved Sciences, at the rate Ved Sciences जो हमारे Telegram Telegram Channel का लिंक है, इस पर जाके देखेंगे। असाइनमेंट्स आपको मिलेंगे हर एक सब्जेक्ट के, मैथमेटिक्स है, एसएसटी है, बायोलॉजी है, केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, सबके आपको असाइनमेंट मिलने वाले हैं, ताकि आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छे से हो जाए। और जो असाइनमेंट है वो लेक्चर वाइज मिलेंगे, ऐसा भी नहीं है कि आपको एक असाइनमेंट डाल दिया और भूल गए, नहीं, ठीक है। उसके अलावा आपका जो है असाइनमेंट डिस्कशन वो होने वाला है, जैसे ही होगा आपको बता दिया जाएगा वेद प्रेप ऐप के ऊपर, ठीक है। वेद प्रेप ऐप के ऊपर आपका असाइनमेंट डिस्कशन होने वाला है, जो भी असाइनमेंट अपलोड होंगे वो सारे डिस्कस भी किए जाएंगे। तो आपको पूरा स्ट्रक्चर्ड कोर्स मिल रहा है, आपको कुछ नहीं करना बेटा, आपको वीडियो देखनी है, असाइनमेंट करना है, डाउट सॉल्व करने हैं और आपकी तैयारी हो जाएगी, ठीक है। I hope आपको ये सारा प्रोसेस आपको समझ भी आ चुका है और अच्छे से आप एंजॉय भी कर रहे हैं इसको। अगर कोई भी आपको परेशानी आती है तो कमेंट करके बता सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर भी दिए हुए हैं, उन पर भी बात कर सकते हैं, ठीक है भाई। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.